हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EducaTion Adda 99 पे। दोस्तों, आप सभी को पता ही है कि mahtari vandana yojana की पहली किस्त यहां पर जारी कर दी गई है और पहली किस्त का भुगतान स्थिति यहां पर पेमेंट स्टेटस आपके किस खाते में आया है ये भी आप कैसे पता कर सकते हैं, इसके ऊपर भी हमने वीडियो बनाकर आप सभी को बता ही दी है। अब इसी वीडियो पर हमें बहुत ज़्यादा यहाँ पर ये कमेंट देखने के लिए मिल रहे हैं कि हमारे खाते में पैसे नहीं आया है, किसी दूसरे खाते में चला गया है। तो इसकी जानकारी हम आपको सटीक देंगे, ठीक है, बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा। इसी के साथ साथ ये भी कमेंट आ रहा है कि हमारे में एक हज़ार की जगह में केवल पाँच सौ ही आया है, तो क्या कर सकते हैं इसकी भी जानकारी आपको देंगे। इसके लिए आपको दावा आपत्ति का समय दिया गया था, कहाँ पास आपने गलती की है ये हम आपको बताएंगे, ठीक है। इसी के साथ साथ कई लोगों के खाता में भी यहाँ पास गड़बड़ी हुई है, तो आप खाता में कैसे अपना सुधार कर पाएंगे इसकी भी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। इसी के साथ साथ बहुत से ऐसी हितग्राही महिलाएं हैं जिनके खाते में पैसे आया ही नहीं है, तो आपको क्या करना होगा कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो कृपया करके वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि हमने बहुत सारी जानकारी आपको वीडियो में ही दिए रहते हैं, लेकिन उसी को आप हमें कमेंट पर भी पूछते हैं। तो कृपया वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपकी सारी डाउट्स हम ये सभी क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, हम आज का अपने ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि अगर आपके खाते में एक हज़ार के जगह में मात्र पाँच सौ ही आया है तो आपको क्या करना होगा। साथ ही साथ इसके बाद हम आपको बताएंगे खाते में सुधार कैसे करवा सकते हैं और दूसरे खाते में पैसा चला गया है तो आप कैसे कर सकते हैं या कैसे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं इसके बारे में भी। तो चलिए, इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो यहाँ पास mahtari vandana yojana की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको सर्च करके आ जानी होगी। फिर ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आते हैं तो यहाँ पास आपको एक थ्री लाइन दिया गया है, ठीक है। इसी थ्री लाइन पर आप क्लिक करके यहाँ पास आपको बहुत सारे ऑप्शंस आए थे, जिनमें एक ऑप्शन सबसे पहले आपको अनंतिम सूची का दिया गया था, ठीक है। तो इसी अनंतिम सूची में जैसे ही आप क्लिक करते हैं, फिर यहाँ पास आप अपना जिले को सिलेक्ट करते हैं। जिले सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पास आप अपनी क्षेत्र की भी चुनते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर ब्लॉक को, परियोजना को और सेक्टर को, और यहाँ से आप अपने गाँव को सिलेक्ट करते हैं और गाँव के बाद अपना आंगनबाड़ी केंद्र, तो ये सारा चीज़ आप सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार से आपके गांव के सभी हितग्राही महिलाओं की सूची आ जाती है, ठीक है, जिसमें यहाँ पास आपको आप उनका आवेदन क्रमांक देखने के लिए मिल जाता है, आवेदिका का नाम, पति का नाम, आवेदिका का प्रकार और आवेदिका का वर्ग, और एक चीज यहाँ पास दिया गया था सामाजिक सुरक्षा पेंशन की राशि, ठीक है। तो इसी में यहाँ पास आप देखेंगे जो जीरो जीरो लिखा हुआ है उन सभी के खाते में तो एक एक हजार आया है, ठीक है। इसी के साथ यहाँ पास इस लिस्ट में आप आगे बढ़ेंगे तो ये लिस्ट सभी देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पास आप देखेंगे एक ऑप्शन यहाँ पास लिखा हुआ था पाँच सौ रुपये, ठीक है। तो यहाँ पास अगर आपको कोई पेंशन मिलता है और यहाँ पास पाँच सौ लिखा है तब तो ठीक है, आपको पेंशन की पाँच सौ राशि मिलेगी और इसका पाँच सौ रुपये।
मिलेगा, ठीक है। तो दोनों को मिलाकर आपको एक हज़ार मिलेगा। और इसी के साथ आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपको पेंशन की भी राशि नहीं मिलती किसी भी प्रकार से, फिर भी यहाँ पर पाँच सौ लिखा गया था, तो आपको यहाँ पर दावा आपत्ति करने के लिए तीन दिनों का समय दिया गया था। यहाँ पर तेईस फरवरी को यहाँ पास ये अनंतिम सूची जारी की गई थी, जिसके बारे में हमने आपको वीडियो बनाकर बता ही दिए थे, साथ ही साथ दावा आपत्ति करने के भी बारे में बताए थे, ठीक है। तो यहाँ पास आपको पाँच सौ लिखा हुआ था और आपको यहाँ पर पेंशन की राशि नहीं मिलती थी, तो यहाँ पास आप एक बार दावा आपत्ति कर सकते थे। दावा आपत्ति करने के बाद इसमें सुधार भी किया गया था, ठीक है। तो सुधार होने के पश्चात यहाँ पर जिन जिन के खाते में यहाँ पर पाँच सौ रुपये ही प्राप्त हुए हैं, तो वो ऐसे हितग्राही हैं जिनको यहाँ पर पेंशन की राशि मिलती है, और जिन्होंने यहाँ पर पेंशन की राशि नहीं मिलती उसके पश्चात भी यहाँ पर दावा आपत्ति नहीं की है, उनको भी यहाँ पर पाँच सौ ही मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके जो ऑनलाइन किए थे उस टाइम इसमें गलती हुई थी, या फिर आपने जो फॉर्म भर कर दिए थे अपने आंगनबाड़ी केंद्र में, तो वहाँ पास अगर आपने पाँच सौ लिख दिए थे पेंशन की राशि को, तो यहाँ पास आपके यहाँ पास इस फॉर्म में गड़बड़ी हुई है और आपको केवल पाँच सौ ही मिली है, ठीक है। तो यहाँ पास आप सभी को कंफर्म हो गया कि जिनको यहाँ पास सामाजिक सुरक्षा पेंशन की जो भी राशि पाँच सौ रुपये मिलती है किसी भी पेंशन योजना की राशि, तो यहाँ पास वो पाँच सौ आपको मिलेगा और इसके अंतर्गत आपको 500 मिलेगा, तो दोनों को मिलाकर आपको एक हज़ार रुपये मिलेगा, ठीक है। तो इसमें किसी भी प्रकार से आपको घबराने की बात नहीं है, यहाँ पर दोनों को मिलाकर ही आपको एक हज़ार दिया गया है। और इसमें यहाँ पर आपको दावा आपत्ति करने के लिए समय दिया गया था, आपको कोई भी पेंशन की राशि नहीं मिलती है तो आप दावा आपत्ति आपको करना था, आपने दावा आपत्ति नहीं की इसीलिए आपको पाँच सौ रुपये मिल रहा है। और अब इसमें सुधार की अपडेट की बात करें तो देखिए यहाँ पास अभी तक विभागीय लॉगिन में तो यहाँ पास इसमें अपडेट का ऑप्शन नहीं दिया गया है, आगे यहाँ पास दिया जा सकता है, तो ये आंगनबाड़ी के माध्यम से इसमें सुधार किया जा सकता है, ठीक है। तो एक बार आप अपने आंगनबाड़ी में भी जाकर संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए विभागीय लॉगिन के माध्यम से भी आपको बताते हैं। तो देखिए आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को यहाँ पास एक अलग से विभागीय लॉगिन के लिए आईडी दिया गया था, उसी के माध्यम से चलिए आपको बताते हैं। तो देखिए यहाँ पास गूगल पे आने के बाद यहाँ पास उसके लिए थोड़ा सा अलग है, ठीक है। वेबसाइट यहाँ पर miss mahtari vandana yojana C G state dot G O V dot in search करने पर यहाँ पर उनकी वेबसाइट ओपन होकर आती है। तो यहाँ पास ये विभागीय लॉगिन के लिए वेबसाइट है, ठीक है। ये सेम है उसी प्रकार से ही, जिसमें यहाँ पर जैसे हम थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पास आपको और बाकी सारे बहुत सारे ऑप्शन नहीं दिखते हैं, केवल इसमें अब लास्ट में आएंगे तो एक विभागीय लॉगिन का ऑप्शन दिखता है, ठीक है। इसमें अनंतिम सूची या अंतिम सूची या आवेदन की स्थिति का ऑप्शन नहीं मिलता। तो इसी विभागीय लॉगिन पर यहाँ पास क्लिक करते हैं और विभागीय लॉगिन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पास जो विभागीय यूजर आईडी और यहाँ पर पासवर्ड दिया गया है उसके साथ यहाँ पास कैप्चा कोड डालकर लॉगिन करते हैं। तो लॉगिन करने के बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ पर विभागीय लॉगिन जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की आईडी होती है उस वो यहाँ पास कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आ जाती है। इसमें अगर हम यहाँ पास थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं, सॉरी थ्री लाइन पर, तो कुछ इस प्रकार से इसमें देखने के लिए मिलता है, जिसमें यहाँ पर इस प्रकार से ऑप्शंस आते हैं।
एक भुगतान की सूची का और यहाँ पास अनंतिम सूची का, यहाँ पर पंजीकरण सूची का और ये अंतिम सूची देखेगा। इसी के साथ साथ यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है खाता सुधारे का भी, तो यहाँ पास खाता सुधार का कार्य हो सकता है, ठीक है। जिनके खाते में यहाँ पर गड़बड़ी हो गई है वो यहाँ पर संपर्क कर सकते हैं और अपने खाते में सुधार करवा सकते हैं। और यहाँ पर भुगतान उपरांत जो रिटर्न हो गए हैं जिनके जिनके खाते का पैसा, उसकी भी यहाँ पर जानकारी इसमें विभागीय लॉगिन में देखने के लिए मिल जाती है। तो चलिए यहाँ से हम भुगतान की सूची आपको दिखाते हैं। तो जैसे हम यहाँ पास इसमें क्लिक करते हैं तो आपको बताना चाहेंगे ये सभी नहीं देख सकते, ये केवल आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की आईडी है या फिर इसमें जो ऑपरेटर वर्क कर रहे हैं वो यहाँ पास यह जानकारी देख सकते हैं, ठीक है। जिसमें यहाँ पास आपको देखने के लिए मिल जाता है यहाँ पास आवेदक का क्रमांक और आवेदिका का नाम, पति का नाम, आंगनबाड़ी और यहाँ पर भुगतान की स्थिति, साथ ही यहाँ पर भुगतान की राशि और यहाँ पर खाता क्रमांक। तो जिस खाता क्रमांक में किया गया भुगतान वो आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पास आप देख पाएंगे पैड पैड लिखा हुआ है, तो यहाँ पास एक एक हज़ार रुपये इन सभी पात्र हितग्राही महिलाओं के खाते में यहाँ पास पैसे डाले गए हैं, उसकी जानकारी यहाँ से देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पास इसे पूरे सौ में सौ की एंट्री को यहाँ पर सेलेक्ट करके आपको दिखाते हैं और कुछ कुछ के में यहाँ पास जो प्रॉब्लम है वो भी यहाँ पास विभागीय लॉगिन में हमें देखने के लिए मिल जाती है। तो यहाँ पास आप देख पाएंगे सभी के खाते में यहाँ पर पैड हुए हैं, तो जिनके खाते में पाँच सौ पैड हुआ है वो यहाँ पास देखने के लिए मिल जाता है और जिनके खाते में सौ रुपये पैड सॉरी एक हज़ार रुपये पैड हुए हैं वो यहाँ पास देखने के लिए मिल जाते हैं। और कुछ के में यहाँ पास यहाँ कुछ प्रॉब्लम था वो भी दिखाई देते हैं। तो चलिए यहाँ पास आपको दिखाते हैं। तो इस वाले पेज में तो सौ का पूरा सही सही यहाँ पर पैड हुआ है। चलिए सेकंड पेज पर जाकर दिखाते हैं। तो देख पाएंगे यहाँ पर सेकंड पेज में भी यहाँ पर लगभग सभी लोगों का पैड पैड हुआ है, ठीक है। लेकिन यहाँ पास आपको अब देखने के लिए मिल जाता है cancelled Aadhaar number not mapped to account number. तो यहाँ पास एक का यहाँ पास कैंसल हुआ है, तो किस लिए कैंसल हुआ है उसका रीज़न बताया गया, देख पाएंगे Aadhaar number not mapped to account number. तो यहाँ पास इसके अकाउंट नंबर से यहाँ पास आधार नंबर मैपिंग नहीं है, इसीलिए यहाँ पास इसके खाते में पैसे नहीं आए हैं, ठीक है। तो यहाँ पास आपके खाते में अगर आधार सीडिंग नहीं है या DBT नहीं है तो इस तरह से यहाँ पर प्रॉब्लम शो करेगा और आपके खाते में पैसे नहीं आए हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, जल्द ही आपके खाते में अभी तक अगर आधार सीडिंग या फिर आपके खाते में DBT इनेबल नहीं हुआ है तो जल्द ही आपको DBT इनेबल करा लेना है, ताकि आपके खाते में यहाँ पर दूसरी किस्त जैसे ही आती है तो कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है। तो एक बार आप ज़रूर जल्द से जल्द करा लीजिएगा ये सारा चीज़ अगर आपके खाते में नहीं हुआ है। और यहाँ पर आपके खाते में है कि नहीं यहाँ पास आपका DBT इनेबल वो कैसे पता कर सकते हैं, इसके बारे में भी हमने आपको पहले ही बता दिए हैं। चलिए एक छोटा सा और आपको बता देंगे, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको और जानकारी हम देते हैं। तो अपना DBT चेक करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पास गूगल पे आ जाना है। फिर यहाँ पास एन आई आपको सर्च कर लेनी है, ठीक है। जैसे ही एनपीसीआई सर्च करते हैं फिर यहाँ पास फर्स्ट वाली लिंक यहाँ पास एनपीसीआई लिखा रहता है ओ आर जी डॉट इन करके, तो इसी पर आपको क्लिक कर लेनी है। इसके बाद इस प्रकार से यहाँ पर एक ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होकर आती है। फिर यहाँ पास आपको एक ऑप्शन कंज्यूमर का देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पास आप डेस्कटॉप मोड पर ऑन कर लीजिए, फिर ये कंज्यूमर के ऑप्शन पर क्लिक कर लेनी है। इसके बाद एक ऑप्शन आपके यहाँ पास भारत आधार सीडिंग इनेबल बेस आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक कर लेनी है। इसमें क्लिक करेंगे, इसके बाद थोड़ी देर वेट करना होगा, ठीक है। यहाँ पास पेज रीलोड होता है। फिर यहाँ पास आपको अब आपका आधार नंबर डालने के लिए बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पर गेट आधार मैप्ड स्टेटस, तो यहाँ पास आपको अपना बारह अंकों का जो भी आधार नंबर है वो डाल देनी है। इसके बाद यहाँ पास एक कैप्चा कोड आपको देखने के लिए मिल जाता है। इस कैप्चा कोड को आपको इस वाले बॉक्स में डाल देनी है। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पास आप अपना बारह अंकों का आधार नंबर इंटर कर लेते हैं और नीचे में ये जो कैप्चा कोड दिया गया है उसे भी यहाँ पास इंटर करते हैं। इसके बाद नीचे में यहाँ पास एक चेक स्टेटस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस चेक स्टेटस पर आपको क्लिक कर लेनी है। इसमें क्लिक करने के बाद आपके आधार नंबर पे यहाँ पर सिक्स डिजिट का ओटीपी भेज दिया जाता है, ठीक है। अब ओटीपी आपके किस वाले नंबर पे भेजी गई है, तो देखिए आपके आधार से रजिस्टर्ड दो मोबाइल नंबर है उसके यहाँ पर लास्ट का फोर डिजिट आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। इसी मोबाइल नंबर पे आपकी वो ओटीपी भेज दी गई है। तो अब उस ओटीपी को आपको इस वाले बॉक्स में इंटर कर देनी है। तो इस प्रकार से यहाँ पास आप अपना वो ओटीपी डालते हैं। फिर यहाँ पास नीचे में एक सबमिट का ऑप्शन दिखता है, इस सबमिट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेनी है। सबमिट पर क्लिक करते ही इस प्रकार से यहाँ पर पेज ओपन होकर आ जाता है, ठीक है, जिसमें यहाँ पास आपको देखने के लिए मिल जाएगा आपका आधार नंबर का लास्ट का फोर डिजिट यहाँ पास देख पाएंगे और यहाँ पास मैपिंग स्टेटस में आप देख पाएंगे इनेबल्ड फॉर DBT, तो यहाँ पास आपका DBT इनेबल है, ठीक है, यहाँ पर स्पष्ट रूप से आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसी के साथ साथ अब आपका कौन से बैंक में यहाँ पर DBT इनेबल है, तो यहाँ पास आपका बैंक का नेम भी यहाँ पास आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी बैंक खाते में आपका DBT इनेबल है और इसी में आपका mahtari vandana yojana का पैसा आएगा। इस प्रकार से आप पता कर सकते हैं। इसी के साथ साथ बहुत से लोगों का ये भी कमेंट आ रहा था कि हम भुगतान की स्थिति पता कर रहे हैं तो यहाँ पास दिखा रहा है जो अकाउंट नंबर, वो अकाउंट नंबर हमारा नहीं है, ये किसी दूसरे के खाते में चला गया। तो देखिए आपको बताना चाहेंगे कि यह पैसा आपके खाते में नहीं डाली गई है, जबकि आपके आधार नंबर से डाली गई है। तो आपके जो भी खाते में आधार लिंक है या फिर आपके खाते में DBT इनेबल है, उसी खाते में यहाँ पर ये पैसा भेजा गया है। तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा, अगर आपका कोई पुराना खाता था जो आपने बंद कर दिए हैं या फिर बंद हो गया है करके उसे इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो उस खाते में भी आपका पैसा गया है, क्योंकि उसी में आपका DBT इनेबल है। तो एक बार आप अच्छे से चेक कर सकते हैं। और वहाँ पर अभी हमने आपको DBT चेक करना बताया, तो कौन से बैंक खाता है, तो यहाँ पास आपको तो अकाउंट नंबर देखने के लिए मिल जाता है। अब उसके बाद बैंक खाता भी हमने DBT पर जस्ट अभी चेक करके बताया, वहाँ पास नीचे में लिखा है कौन सा बैंक है वो, तो उसी बैंक में और इसी खाते नंबर पर आपका पैसा गया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पास आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। बहुत से लोग का ये कमेंट आ रहा था कि ये हमारे खाते में नहीं है, ये किसी दूसरे के खाते में गया है, तो ये आप ही के खाते में आया है, क्योंकि यहाँ पर आधार के माध्यम से यहाँ पैसा डला हुआ है, ठीक है। तो यही सारी जानकारी थी दोस्तों जिसे आपको इस वीडियो के माध्यम से देना था। उम्मीद है आपको ये सारी जानकारी प्राप्त हो गई होगी। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पास बहुत से लोगों का ये भी कमेंट आ रहा था कि दोबारा फॉर्म कब स्टार्ट होगा, तो देखिए यहाँ पर दोबारा फॉर्म कब स्टार्ट होगा इसके ऊपर कोई ऑफिशियली डेट तो आया नहीं है, लेकिन जैसे ही दोबारा चरण दूसरे चरण का यहाँ पर स्टार्ट होता है तो हम आपको इसकी बिल्कुल जानकारी देंगे, बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा। बस आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा आने वाली सभी अपडेट के लिए, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। चलिए फिर से मिलेंगे आपके साथ एक नए वीडियो लेकर, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।